नवस्कार आप देख रहे हैं एक साइन स्पोर्ट्स और मैं हूँ लबकुमार अमारे खास अपडेट में आपका स्वागत है बारत और और अस्ट्रेलिया का पहला वंडे मुकाबला हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल इस्टेडिया में खेला जा रहा है और यहाँ पे भारतिय टीम 237 रनों के लक्ष का पीछा करिये लेकिन लगातार एकक करके यहाँ पे विकेट गिरते जा रहे हैं और भारतिय टीम 98 रनों के स्कोर पर ही अपने 4 विकेट गवा चुकी है एक बार फिर हम तॉप ओडर पे लगातार भरोसा जाताते आ रहे हैं कि अगर तॉप ओडर हमारा चला तो हम मैच निकाल सकते हैं लेकिन मिडिल ओडर से भरोसा नहीं है और वो आज एक बार फिर से देखने को मिला शिखरदवन जीरो रन पे आउट हुए ये सिर्फ पहली गेंदो पे शिखरदवन आउट होगा दूसरे ओबर के पहली गेंदो पे शिखरदवन आउट हुए उसके बाद रोईशमा और विराट कोली के बीच में आप एक अच्छी पार्टनर्सिप देखने को मिली विराट कोली जब टीम इंडिया का स्कोर 80 रन था वहाँ पे आउट हुए उसके बाद 95 रन पे रोईशमा आउट हुए जब टीम इंडिया का स्कोर 95 रन था तब रोईशमा आउट हुए से हैं चास सकते हैं लेकिन अमबती राइडू यहाँ पे सिर्फ 13 रन बना के आउट हो गए हैं और एक बार यह फिर देखने को मिला है कि जो भारत टॉप ओडर भारत का फ्लॉप होता है तो यहाँ पे मिडिल ओडर से भरोसा नहीं कर सकते और एक लोई स्कोरिंग मैच वंडे के हि मैच गवाँ भी सकती है आपको बता दे कि लगातार भारतिय टीम को अश्रेलिया के खिलाब हार का सामना करना पड़ रहा है पहले हमने दो टी-ट्वेंटी मैच देखे वहां भी भारतिय टीम की पहले मैच में बलेबाजी की कमिटी दूसरे मैच में और श्रेलिया ने बह हम भरोसा नहीं जता सकते भारत की जो सबसे बड़ी कमजोरी है वह यहाँ पर फृडिल ओडर जो ताकत है वह हमारी कमजोरी बनते जा रही है अगर टॉप उडर जिस दिन अच्छे से बल्लेबाजी नहीं करता है टॉप और नहीं चलता है तो हम मिड बहूदी बरोसा नही करेंगे सिर्फ तेरा रनों पे आउट होगे 19 गेंदों का सामना किया यहाँ पे दो चोके जड़े मतलब 8 रन तो इनके बाउंडरी से आगे उसके बाद यहाँ पे रन बहुत कम लगाई इसके बावजूद भी यहाँ पे 19 गेंदों में सिर्फ तेरा रन बना के आउट होगे वहीं महन सिंग धोनी अभी शांदर तरीके से बल्ले बाजी कर रहे हैं दबाव महन सिंग धोनी पे बहुत जादा है दस गिंदों का सामना कर चुके हैं महन सिंग धोनी इनके बल्ले से अभी सक तक सिर्फ तीन रन निकला है वहीं किदार जादों बल्ले बाजी करने आए हैं LBW आउट किया विराट कोली को, पहले तो अम्पायर ने नोट आउट दे दिया, लेकिन अउस्डेलिया ने DRS लेने का फैसला किया और DRS में विराट कोली वहांपे आउट हो गया और पबिलीन वापस लोट गया, उसके बाद catch out हो गई रोईश्रामा और यहाँ पर अंबती राइडू का विकेट भी एडम जामपा नहीं लिया है नाथन कुल्टर नाइल दो विकेट अभी तक निकाल चुके हैं शिकरदवन का विकेट उन्हों नहीं निकाला था उसके बाद रोईश्रामा का भी विकेट उन्हों नहीं निकाला दोनों catch out हुए थे शिकरदवन को मैक्सवेल ने catch out किया और रोईश्रामा को कप्तान रनफिंच ने catch out किया वहीं पर अब जो अंबती राइडू का विकेट है ये भी catch out के तरह एलेक्स कैरी जो विकेट कीपर है उन्हों ने यहाँ पर catch out किया और भ भारतिय टीम को जीत के लिए 137 रन चाहिए आपके पास महन सिंग दोनी है किदार जादा हुए ये दोनों बल्लेबाज अगर सौर उन्हों की आंसे पार्टनर सिप करते हैं बिना कोई विकेट गवाए तो भारतिय टीम जीत सकती है लेकिन अगर यहां से एक भी विकेट ग जाएगी लेकिन आपे बल्लेबाजी और मिडिल ओडर को जो टेस्ट होना है यह अब हो जाएगा लेकिन अमबती राइडू ने एक बार फिर से निरास किया है फैंस को भी और क्रिकेट के जो दिगजा उनको भी निरास किया है जो चौते नंबर पे हम मान के चल रहे थे कि हम बती राइडू वर्ल्ड कप के लिए परफेक्ट है एक बार फिर से सवाल खड़ा हो गया है कि आखिर चौते नंबर पे कौन सा वो खिलाड़ी होगा जो वर्ल्ड कप में भारते टीम को जीत दिलाएगा तो इंडिया उस्टेलिया के अपडेट्स के लिए आप हमारे न नई नमस्का